Hello everyone, welcome to study glows. मेरा नाम है सरिता। दोस्तों, आज 8 दिसंबर 2020 है। कृषि कानून के खिलाफ किसानों के समर्थन में आज पूरा bharat bandh है। क्या है ये तीन कृषि कानून जिनका किसानों और समर्थकों द्वारा जमकर विरोध हो रहा है? इस पर मेरा एक पूरा सेपरेट लेक्चर है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको उसका लिंक मिल जाएगा, आप ज़रूर देखिएगा। इस लेक्चर में आपको जानने को मिलेगा किस तरह किसानों का विरोध प्रदर्शन हो रहा है, किसान आंदोलन को किसका समर्थन मिल रहा है, साथ ही bharat bandh में क्या चीजें बंद रहेंगी और क्या चीजें खुली रहेंगी। तो बने रहिए मेरे साथ। दोस्तों, पंजाब और हरियाणा के हजारों किसान दिल्ली की सीमा पर पिछले 12 दिनों से केंद्र द्वारा पारित तीन कृषि कानून के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे हैं। उनको आशंका है कि इन कानूनों की वजह से न्यूनतम समर्थन मूल्य यानी एमएसपी और सरकारी मंडी व्यवस्था यानी कि एपीएमसी खत्म हो जाएंगी और वे प्राइवेट फर्म्स और उद्योगपति के रहम पर रहने को मजबूर हो जाएंगे। दोस्तों, ये जो प्रोटेस्ट है ये जून से ही चला आ रहा था, लेकिन उस समय तक ये राज्य स्तर पर था, लेकिन अब इसने केंद्र को घेर लिया है और पूरे भारत पर इसका असर जो है वो हमें देखने को मिल रहा है। दिल्ली कूच कर रहे किसानों को रोकने के लिए केंद्र सरकार और हरियाणा सरकार ने पानी की बौछारें की तथा आंसू गैस के गोले भी छोड़े, जिसकी काफी निंदा भी की गई थी। इस आंदोलन में एंटी नेशनलिस्ट भी अपनी एंट्री दर्ज करा चुके हैं। सिंध बॉर्डर में एक ट्रैक्टर पर खालिस्तान जिंदाबाद के नारे लिखे हुए देखने को मिले, मोदी मुर्दाबाद के नारे लगाए गए। साथ ही किसानों की तरफ से ऐसे भी स्टेटमेंट आए हैं जहां उन्होंने कहा है कि पीएम मोदी का भी हाल इंदिरा गांधी की तरह होगा, यानी कि जिस तरीके से इंदिरा गांधी को ठोका गया उसी तरीके से पीएम मोदी को ठोका जाएगा। ऐसे शब्दों का भी इस्तेमाल जो है किसानों द्वारा हमें देखने को मिला। ये जो कृषि बिल विरोधी आंदोलन चल रहा है इसको इंटरनेशनल तौर पर भी काफी प्रचारित किया गया और अंतर्राष्ट्रीय लेवल पर भी इसको सपोर्ट मिला है। जैसे कनाडा पीएम, अ, जो हैं जस्टिन ट्रूडो ने किसानों को अपना समर्थन देते हुए कहा है कि वो सि-, किसानों के साथ पूरी तरीके से सिंपैथी रखते हैं और उनके साथ खड़े हैं। साथ ही इंग्लैंड के क्रिकेटर मोंटी पनेसर ने भी किसानों को अपना समर्थन दिया है। दोस्तों, समाज के विभिन्न वर्गों ने किसानों का समर्थन किया है। नेता, अभिनेता सहित कई खिलाड़ियों ने दिल्ली कूच के दौरान किसानों पर बल प्रयोग करने के विरोध में और किसानों के समर्थन में अपना अवार्ड केंद्र सरकार को लौटाने का ऐलान किया है। शिरोमणि अकाली दल के नेता और पंजाब के पूर्व सीएम प्रकाश सिंह बादल ने किसानों के समर्थन में अपना पद्म विभूषण पुरस्कार लौटा दिया है। शिरोमणि अकाली दल के दूसरे बड़े नेता और राज्यसभा के सांसद सुखदेव सिंह ढिंढसा ने भी अपना पद्म भूषण लौटाने का ऐलान किया है। राष्ट्रीय बॉक्सिंग टीम के पूर्व कोच गुरबख्श सिंह सिंधु ने भी अपना द्रोणाचार्य अवार्ड लौटाने की बात कही है। बॉक्सर विजेंद्र सिंह ने भी अपना खेल रत्न लौटाने की बात कही है। पूर्व पहलवान करतार सिंह ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस करके अपना पद्मश्री और अर्जुन अवार्ड या जो भी सम्मान उन्हें मिला है उसे लौटाने की बात कही है। साथ ही पूर्व भारतीय बास्केटबॉल प्लेयर और अर्जुन पुरस्कार विजेता सज्जन सिंह चीमा ने भी किसानों के समर्थन में अपने सम्मान को लौटाने की बात कही है।
दोस्तों, किसानों का कहना है कि ये जो केंद्र सरकार एग्रीकल्चर रिफॉर्म बिल लेकर आई है, जिसके नाम बहुत ज़्यादा लंबे हैं, मैं शॉर्टली आपको बता दूं, पहला बिल जो है ट्रेड एंड कॉमर्स बिल है, दूसरा जो है प्राइस इंश्योरेंस बिल है और तीसरा जो है वो एसेंशियल कमोडिटी एक्ट है। तो किसानों का कहना ये है कि ये किसी भी तरीके से किसान किसानों के पक्ष का बिल नहीं है। ये बिल बनाने से पहले कहीं से भी केंद्र सरकार ने किसानों के साथ कोई वार्तालाप नहीं की, किसी तरीके का नेगोशिएशन नहीं किया और ये जो बिल है ये पूरी तरीके से कॉरपोरेटिव कंपनीज के पक्ष में है। साथ ही किसानों ने कहा कि बिहार में 2006 में एपीएमसी एक्ट खत्म कर दिया गया था। इससे अनुमान लगाया गया था कि किसानों को राज्य में अपनी फसल अपने मनपसंद दामों में बेचने में मदद मिलेगी, पर फिर भी अभी तक बिहार की हालत में कोई सुधार देखने को नहीं मिला है। वहां के किसान अपनी फसल पंजाब और हरियाणा में आके बेचते हैं। किसानों को कांग्रेस के अलावा अन्य बारह राजनीतिक दलों का समर्थन मिला हुआ है। साथ ही शिवसेना का भी समर्थन किसानों को मिल चुका है। इसके साथ ही किसानों के समर्थन में अखिलेश यादव ने किसान यात्रा निकालने का ऐलान किया था। अखिलेश यादव को उनके घर में नजरबंद करके उनके घर की बैरिकेडिंग कर दी गई थी, लेकिन इसके बावजूद वह अपने समर्थकों के साथ कन्नौज निकल पड़े। समर्थकों की भीड़ को बढ़ता देखकर पुलिस ने उन्हें हिरासत में ले लिया। इसी बीच सोमवार की सुबह दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल किसानों से मिलने पहुंचे। उनके साथ डिप्टी सीएम मनीष सिसोदिया भी थे। उन्होंने वहां जाकर किसानों से मुलाकात की, वहां की सुविधाओं का जायजा लिया और किसानों से कहा कि उनकी सरकार किसानों की सेवादार है, जबकि कुछ दिन पहले ही केजरीवाल सरकार ने तीन नए कृषि कानूनों में से एक को दिल्ली में लागू कर दिया था। हालांकि पार्टी ने नए कृषि कानून को रद्द किए जाने के लिए किसानों का खुले तौर पर समर्थन किया है, पर अब इसी बात पर सोशल मीडिया पर बहस हो रही है कि केजरीवाल ने अगर बिल पास कर दिया है तो फिर वो किसानों के पास क्यों गए। लोग केजरीवाल पर राजनीति करने के भी आरोप लगा रहे हैं। कांग्रेस और लेफ्ट समेत अधिकतर विपक्षी पार्टियों ने bharat bandh को समर्थन देने का ऐलान किया है। इसके अलावा देश के अलग अलग हिस्सों में केंद्र सरकार के खिलाफ प्रदर्शन किए जा रहे हैं। इसके अलावा ट्रेड, इंडस्ट्रीज और बैंकिंग से जुड़ी कई यूनियनों ने भी किसान आंदोलन और bharat bandh को सपोर्ट करने की बात कही है। अलग अलग राज्यों में bharat bandh का अलग अलग असर देखने को मिल सकता है, क्योंकि कुछ जगहों पर स्थानीय तौर से बड़े प्रदर्शन करने की योजना हो रही है, लेकिन उसके बावजूद भी जो आंदोलन का मुख्य केंद्र है वो दिल्ली एनसीआर ही रहेगा। भारतीय किसान यूनियन के प्रमुख ने बताया है कि ये जो बंदी है शांतिपूर्ण बंदी रहेगी, जो सुबह 11 बजे से शुरू होकर शाम के 3 बजे तक रखी जाएगी और इस बीच जो है किसी को भी परेशान नहीं किया जाएगा, एम्बुलेंस को नहीं रोका जाएगा, छात्रों को नहीं रोका जाएगा और शादियों में भी बाधा नहीं पहुंचाई जाएगी। लोग शादी का कार्ड दिखाकर जा सकेंगे। किसान आंदोलन की शुरुआत में पंजाब और हरियाणा के किसान ही इसमें शामिल थे। बाद में पश्चिमी यूपी के किसानों ने इसमें हिस्सा लिया, लेकिन अब इस आंदोलन का संपूर्ण यूपी, राजस्थान, मध्य प्रदेश, कर्नाटक, तेलंगाना, महाराष्ट्र और पश्चिम बंगाल सहित कई अन्य राज्य के किसान जो हैं इसमें जुड़ गए हैं।
bharat bandh के दौरान आज दुकानें और कारोबार बंद रहेंगे। एंबुलेंस और आपात कार्य को बंदी से छूट दी गई है। किसानों ने दिल्ली के बॉर्डर्स को ब्लॉक कर रखा है। पंजाब, हरियाणा समेत देश भर के हजारों किसान यहाँ पहुंचे हुए हैं। राजस्थान से भी किसान यहाँ पहुंचे हुए हैं। साथ ही बेंगलुरु में भी यहाँ के किसानों के समर्थन में जो है धरना दिया जा रहा है। दिल्ली को उत्तर प्रदेश, हरियाणा समेत उत्तर भारत से जोड़ने वाले अधिकतर रास्ते भी बंद हैं। नोएडा में धारा 144 लागू कर दी गई है। डीएम ने यूं तो कोविड 19 वजह बताई है, पर इसे किसान आंदोलन से जोड़कर देखा जा रहा है। दिल्ली की कई सीमाएं सील कर दी गई है। पंजाब में पेट्रोल पंप बंद रहेंगे, सिर्फ इमरजेंसी में तेल दिया जाएगा। दक्षिण भारत के अधिकतर राज्यों की सरकारों ने किसानों के समर्थन में bharat bandh को उचित ठहराया है। हरियाणा और राजस्थान की सारी मंडियां बंद रहेगी। कांग्रेस समेत अधिकतर विपक्षी दलों ने bharat bandh का समर्थन किया है। आई होप दोस्तों इस लेक्चर के मीडियम से आपको किसान आंदोलन और bharat bandh से जुड़ी तमाम जानकारियां मिल चुकी होंगी। Thank you so much for your attention.